अगर आपने आज तक कभी भी North-ईस्ट नहीं देखा है और, और आप चाहते हैं कि कम समय में हम पूरे North-ईस्ट के सबसे ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल स्टेशनों को आप देखकर आ जाएं और केवल और केवल 15 दिन है आपके पास, तो ये Train आपके लिए IRCTC ने खास स्पेशली आपके लिए बनाई है। तो North-ईस्ट को जानने के लिए आज IRCTC ने एक tourist train North East Discovery Beyond Guwahati का एक नाम से एक Train, स्पेशल Train चलाई है, जो आज यहाँ सफदरजंग स्टेशन से दिल्ली से रवाना होगी और अगले 15 दिन ये पूरे North-ईस्ट का हमें भ्रमण कराएगी। लगातार एक अलग-अलग पूरे अनुभव रहेंगे, जो प्राकृतिक सौंदर्यता जो पूरे North-ईस्ट में भरी पड़ी है उसको यहाँ पर एक्सप्लोर करने का एक तरीके से टूरिस्ट को मौका मिलेगा। और यह जो महत्वाकांक्षी योजना है प्रधानमंत्री का देखो अपना देश की पहल के अंतर्गत हो रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब से 2014 से इस देश में प्रधानमंत्री के रूप में उन्होंने शपथ ली है, तब से लगातार उन्होंने एक बात ज़रूर सबके सामने रखी है कि उनकी जो लुक North-ईस्ट पॉलिसी है उससे लगातार जो North-ईस्ट है उसका जो विकास है वो तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। एक समय हुआ करता था जब कांग्रेस काल हुआ करता था, तब लगातार North-ईस्ट से एक ही खबरें जो सामने आती थी, लगातार वहाँ पर जो बड़े-बड़े आतंकी हमले हुआ करते थे, वहाँ पर जो अलग से एक माहौल इनसिक्योरिटी का हुआ करता था। लेकिन उससे इतर जब से 14 से प्रधानमंत्री मोदी सत्ता में काबिज हुए हैं, तब से एक अलग ही बयार विकास की North-ईस्ट में बह रही है। लगातार जो बड़े-बड़े प्रधानमंत्री मोदी और केंद्र सरकार के प्रोग्राम वहाँ पर लगातार हो रहे हैं। केंद्रीय मंत्री वहाँ पर जाते हैं, हर 15 दिन वहाँ पर ठहरने कोई ना कोई एक मंत्री लेवल का वहाँ पर नेता जाता है। तो उसके बाद से जो North-ईस्ट है उसका विकास लगातार बढ़ता जा रहा है। उसी के तहत आज मेरे पीछे आप ये देख सकते हैं कि ये भारत गौरव Train एक योजना जो महत्वाकांक्षी योजना प्रधानमंत्री मोदी के सबसे दिल के करीब रहने वाली जो ये योजना है, इसके तहत North-ईस्ट को जानने के लिए आज IRCTC ने एक tourist train North East Discovery Beyond Guwahati का एक नाम से एक Train, स्पेशल Train चलाई है, जो आज यहाँ सफदरजंग स्टेशन से दिल्ली से रवाना होगी और अगले 15 दिन ये पूरे North-ईस्ट का हमें भ्रमण कराएगी। लगातार एक अलग-अलग पूरे अनुभव रहेंगे, जो प्राकृतिक सौंदर्यता जो पूरे North-ईस्ट में भरी पड़ी है उसको यहाँ पर एक्सप्लोर करने का एक तरीके से टूरिस्ट को मौका मिलेगा। और यह जो महत्वाकांक्षी योजना है प्रधानमंत्री का देखो अपना देश की पहल के अंतर्गत हो रहा है। तो जो ये बहुत बड़ी पहल जो प्रधानमंत्री मोदी ने की ली थी। उसके बाद लगभग पाँच छः ट्रेनें ऐसी हैं जो स्पेशल डेडिकेटेड हैं ऐसी भारत को जानने के लिए। और अब इसमें एक और ट्रेन का इजाफा हो गया है, North East Discovery Beyond Guwahati. तो ये जो ट्रेन है अगले पंद्रह दिन पूरे North-ईस्ट के अलग अलग पर्यटक स्थलों पर, ख़ास तौर पे इसका जो नाम ही है बियॉन्ड गुवाहाटी, क्योंकि गुवाहाटी में आधा से ज़्यादा जो टूरिस्ट जाते हैं North-ईस्ट तो वो तो गुवाहाटी तक तो जाते हैं, लेकिन उसके बाद क्या। अब इसी को एक्सप्लोर करने के लिए प्रधानमंत्री ने एक नई ट्रेन का आह्वान किया था। उसी के तहत IRCTC ने ये गुवाहाटी से आगे एक्सप्लोर करने के लिए पूरे North-ईस्ट की जो सुंदरता है और जो अलग-अलग वहाँ पर पर्यटन स्थल है उनको बढ़ावा देने के लिए, वहाँ पर जो लोग हैं उनको पर्यटन से उनकी कमाई कैसे और बढ़ाई जा सके, उसके लिए ये स्पेशल ट्रेन चलाई गया। अगर ट्रेन की बात करें हम तो ये एसी ड्यूलक्स ट्रेन है, इसमें फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास एसी हैं। और ट्रेन जो आज सफदरजंग स्टेशन से चली है इसको हरी झंडी दिखाई है संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी जी ने हरी झंडी दिखाकर इसको रवाना किया है। और इसमें अगर अलग-अलग स्थलों की बात करें जहां ये ट्रेन जाएगी तो ये उत्तर पूर्वी राज्य के प्राकृतिक सौंदर्यता और समृद्ध जो जैव विविधता है, लगातार जो आकर्षक वहां पर एक तरीके से व्यू मिलता है, उसके मनोरम दृश्यों को दर्शन करने के लिए यात्रा पंद्रह दिन तक चलेगी। और अगर यहाँ पर हम इसमें उतरने और चढ़ने के लिए अलग-अलग जो स्टेशन है, आप इस ट्रेन में कैसे चढ़ सकते हैं, तो गाजियाबाद एक स्टेशन बनाया गया है जहाँ पर ये ट्रेन रुकेगी, वहाँ आप चढ़ सकते हैं। अलीगढ़ है, टूंडला है, इटावा, कानपुर, लखनऊ, ऐसे जो स्टेशन है यहाँ से आप उतर और चढ़ सकते हैं। और टूरिस्ट पैकेज की बात करें तो इसमें कौन-कौन से प्रमुख स्थल हैं जो North-ईस्ट के आप जहां ये पूरी ट्रेन जो आपको भ्रमण कराएगी। सबसे पहले इसमें आध्यात्मिक का जो खास लगाव इसमें रखा गया है कि कामाख्या देवी मंदिर सबसे फेमस, अगर North-ईस्ट में कोई मंदिर है तो सबसे महत्वपूर्ण कामाख्या देवी का मंदिर है। सबसे पुराने शक्तिपीठों में से एक गुवाहाटी में जो उमानंद मंदिर है वहाँ भी ये भ्रमण कराएगी। शक्तिशाली ब्रह्मपुत्र जो नदी है उस पर सूर्यास्त जो क्रूज है उस पर आपको देखने का मौका मिलेगा। और जो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर और अहोम साम्राज्य की जो राजधानी है शिवसागर, और जोरहाट में चाय के जो बागान आपको दिखते हैं, असम के चाय के बागान, वहाँ भी आपको ले जाएंगी। और जो काजीरंगा नेशनल उद्यान है वहाँ भी आपको ले जाएंगी, जहाँ पर एक सींग वाले गेंडे सबसे ज़्यादा फेमस हैं और बाघों और पक्षियों का जो पूरा एक चिड़ियाघर सा है, आपको वहाँ का भी दृश्य देखने का मौका मिलेगा। और त्रिपुरा में शैव स्थल उनाकोटी, जो उज्जयंत महल और सुंदर नीर महल पूर्वोत्तर एकमात्र जो झील है वहाँ उसका सौंदर्य कर, देखने का आपको मौका मिलेगा। त्रिपुरा सुंदरी जो शक्ति मंदिर है वहाँ देखने का मौका मिलेगा। और नागालैंड की राजधानी कोहिमा जो खानोमा गांव है और मेघालय जो बादलों और झरनों, ब्रिज और गुफाओं का घर है, वहाँ आपको देखने का मौका मिलेगा। और चेरापूंजी जो सबसे ज़्यादा, जहाँ भारत में सबसे ज़्यादा बारिश अगर कहीं होती है तो चेरापूंजी में दर्ज की जाती है। और शिलोंग आपको देखने, मतलब पूरे North-ईस्ट के हर राज्य को यहाँ पर छूने की कोशिश की गई और उसके प्रमुख प्रमुख जो स्थल हैं उनको एक तरीके से पर्यटकों को दिखाने के लिए इन पंद्रह दिनों में, अगर आपने आज तक कभी भी North-ईस्ट नहीं देखा है और, और आप चाहते हैं कि कम समय में हम पूरे North-ईस्ट के सबसे ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल स्टेशनों को आप देखकर आ जाएं और केवल और केवल पंद्रह दिन है आपके पास, तो ये Train आपके लिए IRCTC ने खास स्पेशली आपके लिए बनाई है। और अगर इस पैकेज में अगर IRCTC की बात करें तो उन्होंने इसमें इसी Train में तीन टाइम का खाना, ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर आपके लिए। केवल सबसे महत्वपूर्ण जो बात है इसमें IRCTC की, केवल इसमें शाकाहारी खाना ही आपको परोसा जाएगा। और एक अच्छी पहल यह है कि जो गुणवत्ता है वो होटल से बेस्ट है और एसी Train है, पूरे एसी कमरे जो बजट होटलों में, और पाँच दिन आपको स्टे कराएंगे सबसे अच्छे होटलों में, और बाकी जो नौ दिन होंगे वो आपके इसी एसी Train में गुजरेंगे। और आप वैसे बात करें हम आप तो जो पाँच दिन का स्टे है नाइट का, एक तो है सबसे पहले गुवाहाटी में, फिर काजीरंगा, अगरतला, कोहिमा और शिलोंग में यहाँ आपको ठहरने के लिए उपयुक्त व्यवस्था की जाएगी। और ब्रह्मपुत्र नदी पर भ्रमण करने के लिए काजीरंगा पार्क में जो सफारी, उसमें खुली जो जीप होती है उसमें सफारी करने का मौका मिलेगा। और वहीं दूसरी तरफ बीमा की बात करें तो यात्रियों के लिए यात्री बीमा इसमें शामिल किया गया है। तो जो प्रधानमंत्री की लगातार North-ईस्ट को एक्सप्लोर करने की और वहाँ के लोगों को एक अलग सा विकास दिखाने की जो लगातार वो बात करते रहते हैं, और उसी का परिणाम है कि अभी जो विगत एक महीने में जो वहाँ पर चुनाव हुए तीन बड़े राज्यों में, चाहे वो नागालैंड ले लीजिए, त्रिपुरा ले लीजिए और मेघालय, वहाँ पर या तो बीजेपी की सरकार बनी है और या फिर बीजेपी समर्थित वहाँ पर सरकार चल रही है। तो लगातार 2014 से पहले North-ईस्ट में कोई भी ऐसा राज्य नहीं था जहां पर बीजेपी या बीजेपी की समर्थित सरकार हो, लेकिन लगातार जो प्रयास किए हैं प्रधानमंत्री मोदी ने, उसके तहत ये देखने को मिल रहा है कि लगातार उनके जो जनाधार है North-ईस्ट में वो बढ़ता जा रहा है। तो इसी से आप लगा सकते हैं कि जो प्रधानमंत्री हैं वो किस तरीके से North-ईस्ट का जो विकास है जो अब तक अछूता रह गया था, क्योंकि कई खबरें ये आती हैं। अभी अभी एक Train पहुंची थी वहां पर, इलेक्ट्रिक Train, तो पूरे मेघालय के लोग और North-ईस्ट के लोग किस तरीके से झूम उठे थे, उन्होंने वहां पर ढोल नगाड़े के साथ उस Train का स्वागत किया। तो आप ये देख सकते हैं कि जहां विकास नहीं पहुंचा था आज वहां विकास पहुंच रहा है। और इस तरीके से क्योंकि जो सबसे महत्वपूर्ण जो पूरी दुनिया में जो जीडीपी का योगदान जो सबसे बड़ा एक तरीके से निभाता है वो पर्यटन निभाता है।
इसीलिए क्योंकि जो विश्व में जो इस समय जीडीपी है पर्यटन उद्योग की, वो लगभग 122 बिलियन अमेरिकी डॉलर है और यह 2028 में बताया जाता है कि 512 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो सकता है। तो इसी को देखते हुए भारत में घरेलू जो हमारे खुद के जो पर्यटक हैं उन्हीं को एक दूसरे राज्य से कैसे जोड़ा जा सकता है, उनको एक दूसरे राज्य में कैसे भ्रमण कराया जा सकता है, तो उस लिए ये देखो अपना देश की पहल के अंतर्गत यह Train चलाई गई है। तो अगर आपको लगता है कि आपको भी भारत को देखना चाहिए, कहीं दूसरे देश जाने से बेहतर है कि आप ही के देश के अंदर कुछ अंतर्गत कुछ ऐसी जगह हैं जहां ना तो आज तक किसी मीडिया का कैमरा गया है, ना ही किसी एक्सप्लोर करने वाले ने उस सुंदरता को उस रूप से एक तरीके से आप कह सकते हैं जो फिल्में शूट होती हैं, चाहे वो बॉलीवुड की हो, लगातार वो बाहर के डेस्टिनेशन पे चली जाती हैं। लेकिन अब धीरे-धीरे जो पर्यटन मंत्रालय है वो ऐसी जगहों का एक्सप्लोर कर रहा है जहां पर कि ऐसे लोगों को बढ़ावा दिए जा सकते हैं, स्थानीय जो लोग हैं उनके रोज़गार को बढ़ाया जा सकता है। तो इसीलिए ये पंद्रह दिन का डेडिकेटेड एक स्पेशल शेड्यूल बनाया गया है Train का और अगले पंद्रह दिन ये पूरे North-ईस्ट में जाएगी। और उससे क्या होता है कि जो वहाँ के रहने वाले निवासी हैं वो यहाँ के लोगों के बारे में जान सकेंगे और वहाँ के लोगों की क्या देश के प्रति जो भावना है वो लगातार मीडिया के सामने से झलकती आती है, तो लोगों को खुद उनसे मिलने का मौका मिलेगा। तो प्रधानमंत्री एक तरीके से सभी राज्यों के निवासियों को एक दूसरे से जोड़ना चाहते हैं, जो एक अच्छी पहल मानी जा सकती है। और उसका अंदाज़ा आप ये लगा सकते हैं कि आने वाले 2024 के चुनाव में जो प्रधानमंत्री का महत्वपूर्ण चुनाव माना जा सकता है बीजेपी के लिए, तो उसी को देखते हुए ये जो स्पेशल Train है, लोगों का ये मानना है, जो भी लोग इसमें सफ़र कर रहे हैं, कि ऐसे जो स्पेशल Train है जो भारत को ही भ्रमण करने के लिए लोगों को इस तरीके से प्रेरित करता है, ऐसी और ट्रेनें चलाई जानी चाहिए। और इससे भारत के जो लोग हैं उनका अपने देश के प्रति जो देश भक्ति की भावना है और अपने देश की सुंदरता को निहारने का मौका मिलेगा। इसीलिए ऐसी ट्रेनें और बढ़ाई जानी चाहिए।